असलाम अलेकूम कैसे आपसु व्यूवर्स आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़े का टेस्टी चिकन कोर्मा जो जटपड बन जाता है आप सबको बहुत पसंद आएगा आप जड़ू ट्राइ कीजिएगा बिल्कुल जटपड बनने वाली रेसिपी है और प्लीज अगर ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिएगा चले अभी बनाना स्टार्ट करते हैं अच्छा जी हमें इसके लिए चाहिए साथ सुचास क्राम चिकन दो मीटियम प्याज और हाफ कप योगर्ट मसालों में हमें चाहिए एक टेबल स एक टीशपून से टीशपून जिंजर गार्लिक पर हैं 10000 कुरियंड पाउडर 11 अच्छा जी अभी हमने चिकन लेना है चिकन में हमने रेट चिली पाउडर जो है वो डाल देना है टू टी स्पून लिया था हमने उसके बाद हमने कुरियंडर यानि धनिया पाउडर डाल देना है फिर हल्दी पाउडर डाल देना है वन वन टी स्पून और उसके बाद हमने जिंजर गारलिक का पेस्ट लिया था टू टी स्पून वो डाल देने और नमक लिया था वन टेबल स्पून वो डाल देने और इसके बाई योगर्ट था आदा काप योगर्ट ये डाल के भी हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देने मिक्स करके हमने इसे सिर्फ 15 मिंट के लिए मेरीनेशन के लिए रख देना है कि मसाले जो हैं वो जड़ा चिकन पर लग जाएंगे सारे और उसके बाद हमने देख जी में हाफ का पॉल डालना है ठीक है ओयल को जड़ा गरम होने दे दें और उसके बाद हमने यह देखिए ओयल गरम हो गया था हमने प्याज डाल दिया प्याज को हमने गोल्डन ब्राउन करने यानि कि अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो जाए प्याज हमारा हो गया गोल्डन ब्राउन अभी हमने इसमें जो साबत मसाले थे वो डालने जैसे ये लिये थे बेली और स्टार ने इस बादयान का फूल लिया दार चीनी की स्टिक डाल दी हमने और उसके बाद हमने यानि की लॉंग जो लिये थे वो डाल दी हमने और अलाइची डाल दी चोटी अलाइची बड़ी अलाइची चोटी अलाइची सारे मसाले डाल के इनको फिर आपने एक दो मिंट के लिए भून लेने हैं यह देखिए अभी हमारा जो है मसाला भून गया है प्यास गोल्डन ब्राउन हो गया है अभी हमने इसमें जो मिक्सर बनाया था चिकन का वो डाल देने और वो डाल के आपने फिर अच्छी तरह से पहले पांच मिनट तक अच्छी तरह से भूनने यह इस तरह अच्छी तरह से आपने जो है पांच मिनट तक भून लेना है यह उपर से यह थोड़े से यह वाइट कलर में आ जाए इस तरह अभी हमने इसका क्या करना है अभी हमने इससे तकरीबन बीस मिनट के लिए पंद्रह से बीस मिनट लो टू मीडियम हीट पे आपने इसको कवर करके रख देना है और यह देखें सारा मसाला भून गया है चिकन जो है वो हमारा पक चुक है इसमें हमने पानी बिल्कु भी नियाट किया और यह देखें हमारा सारा मसाला भी भून जो के आउयल उपर आ गया है इसमें ग्रीन चिली और थोड़े से अद्रकाव डाल दें और इसमें जो गरा मसाला था वो आपने एंड में डालना है इस तरह उपर से और फिर उसके बाद जो बादाम थे वो डाल देने हैं और इसको दो तीन मिनट के लिए फिर थोड़ा से भून लेने और इस तरह जी यह देखें हमारा कॉर्मा बिल्कु रेड़ी हो गया है बहुत ही जल्दी बनता है आप जरूर ट्राई कीजिएगा यह देखें बिल्कु रेड़ी हो गया है आईल उपर आगया है मसाला भून चुका है चिकन गल चुका है और इसको जरूर ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा बहुत बहुत शुक्रिया देखने को